सो, नमस्कार, राधे राधे, आप सभी का स्वागत है। और यहाँ देखिए आज जैसे रक्षाबंधन है तो आ, सभी को बधाई, भाई और बहनों को सभी को बधाई हो। और बिल्कुल एक बहुत अच्छा प्यार रहे आप एक दूसरे के साथ और बहुत अच्छा रिलेशन रहे, एक दूसरे के साथ रिलेशन निभाएं। आज रक्षाबंधन के उपलक्ष्य में जैसे आज लाइव क्लास नहीं था तो ये रिकॉर्डेड क्लास है। ये क्या है? रिकॉर्डेड क्लास है। तो अब इस रिकॉर्डेड क्लास में आपको मैं जैसे क्वेश्चन हमारा सीरीज चल रहा है, 500 क्वेश्चन का लगातार हमारा सीरीज चल रहा है, तो उस सीरीज को हम कंटिन्यू रखना चाहते थे, मतलब उसमें ब्रेक नहीं करना चाहते, ठीक है। तो डेली रात को 10 बजे आपकी यूट्यूब पे क्लास होती है, तो वो हम कंटिन्यू करके चल रहे हैं। और Unacademy लर्निंग ऐप पर आपकी स्पेशल फ्री क्लासेस भी चलती हैं, प्लस कोर्स भी हैं, लेकिन फ्री क्लासेस भी हैं, वो भी आप अटेंड कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे अगर मैं अपनी प्लस जो जो सॉरी स्पेशल फ्री क्लासेस के बारे में बताऊं तो मेरी जो स्पेशल फ्री क्लासेस हैं अगर हम उसकी बात करते हैं तो यहाँ पर आ, मेरी जो स्पेशल फ्री क्लासेस हैं, एक तो चलता है 1:30 PM चलता है और इसका आई थिंक डे 9 या डे 10 हो चुका है। डेली इसमें हम स्पीड बूस्टर के रेस्पेक्ट में कुछ क्वेश्चंस करते हैं और जहां जो बच्चे क्लास में आते हैं, जो स्टूडेंट क्लास में आते हैं, वो आपस में एक हेल्दी कंपटीशन होता है और अपनी रैंक भी फाइंड आउट करते हैं कि भाई मैं इतने नंबर पे आया, मैं इतने नंबर पे आया, तो एक जिज्ञासा भी जगती है, एक मोटिवेशन भी मिलता है, राइट। ऐसे ही आ, मतलब कल से, मतलब जैसे आज से आज से आज से मंडे से ही मैंने प्लान किया है कि मैं 10 डेज एक 11:15 AM पर mock test RRB PO clerk का डेली कराऊंगा, मतलब 40 क्वेश्चन का डेली प्रैक्टिस होगा और जिसमें हम रैंक की बात करेंगे, मतलब जितने भी स्टूडेंट्स हैं कि भाई किस पोजीशन पे आ रहे हैं, रीजनिंग में हमारा इंप्रूवमेंट क्या है या स्पीड क्या आ रही है या किस तरह से हमें सवाल करना चाहिए था, अप्रोच क्या है और किस तरह से हम अपनी रैंक को अच्छा कर सकते हैं। तो वो दो सेशन है जो स्पेशल फ्री सेशन मेरे चलते हैं Unacademy लर्निंग ऐप पे, राइट। अच्छा, मेरा यूट्यूब पे क्लास डेली चलता ही है, रात को 10 बजे चलता है, ठीक है। अच्छा, 3 बजे मेरा आज से एक बैच स्टार्ट हुआ है, 3 बजे, वो प्लस कोर्स है आपका, मीन्स पेड बैच है। कंप्लीट रीजनिंग का बैच स्टार्ट हुआ। कंप्लीट रीजनिंग का मतलब है pre plus mains, complete reasoning का मतलब है प्री प्लस मेंस का बैच स्टार्ट हुआ है कंप्लीट। और जो Unacademy पे हैं ऑफकोर्स वो इसमें एनरोल करा सकते हैं, जो Unacademy पे नहीं है if they want तो वो Unacademy का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, ठीक है। तो सब्सक्राइब करने के लिए जैसे क्या है, रेफरल कोड भी डालते हैं, तो रेफरल कोड मेरा जो है राधे टेन है, बाकी आप किसी का भी रेफरल कोड डाल सकते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है, but my referral code is Radhe ten. उसके बाद आपको 10% का डिस्काउंट मिलता है Unacademy पे आप सब्सक्राइब करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो हम सीधा सीधा सवाल की ओर चलते हैं। तो यहाँ पे जैसे हमारे सामने पहला सवाल, पहला सवाल है इनइक्वलिटी का। हम लगातार सेशंस ले रहे हैं और मैंने ये भी बताया कि मंडे टू थर्सडे मैं प्रीलिम्स को लेकर ले रहा हूँ एंड फ्राइडे हमारा क्या होता है, मैराथन रहेगा। लास्ट फ्राइडे भी रहा था एंड कमिंग फ्राइडे भी हमारा मैराथन रहेगा मेंस का। क्लियर है? यहां पर जैसे हम इस क्वेश्चन की बात करें इनइक्वलिटी की, तो इसमें पूछा है कि which one is definitely true, कौन सा हमारा डेफिनेटली ट्रू है। आप जानते हो कि सेम साइड साइन की जब हम बात करते हैं तो ग्रेटर का कंपैरिजन ग्रेटर से हो या इक्वल्स टू से हो, निकल के क्या आता है, ग्रेटर ही आता है। और जब हम कंपैरिजन इन दोनों की बात करते हैं तो इन दोनों में हमारा क्या निकल के आता है, इक्वल्स टू इंडिपेंडेंट की कोई वैल्यू नहीं है, तो ग्रेटर देन इक्वल्स टू निकल के आता है। यहाँ देखिए कौन सा हमारा सही है, तो पी से एन की अगर मैं बात करता हूँ, पी से एन में क्या आ गया, अपोजिट साइन। अपोजिट साइन का मतलब है रिलेशन डाउटफुल है, फर्स्ट इज फॉल्स। अच्छा, एम से के की अगर बात करोगे, एम क्या है, यहां पर क्या हो जाएगा, ग्रेटर हो जाएगा, क्योंकि अगर मैं बात करूं less than, less than equals to और इक्वल्स टू में, इन दोनों में क्या निकल के आएगा, लेस देन निकल के आएगा, राइट। तो ये क्या हो जाएगा, ये भी फॉल्स हो जाएगा। के से एम, अब के से एम में आप देखोगे तो के छोटा है किससे, एम से। Third one is true, answer क्या हो गया, थर्ड। सबका क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है। और ये मैं बता देता हूँ, ये रिकॉर्डेड सेशन है, तो इसलिए मैं किसी के कमेंट यहाँ पे नहीं देख पाऊंगा, क्योंकि जब आप सेशन देख रहे होंगे तो उससे पहले मैंने इसको रिकॉर्ड किया है। ओके, आप इन क्वेश्चंस को देख सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, और जब भी मैं क्वेश्चन आपको दिखा रहा हूं तो आप पहले पॉज करके उसको खुद ट्राई करिए, उसके बाद फिर मैं क्या बता रहा हूं उसको देखिए, और अगर आपको करेक्शन का मौका मिलता है तो करेक्शन करिए, और आपका सही है तो कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़िए। क्लियर है? अगला सवाल यहाँ पे देखते हैं, तो इसमें देखो क्या पूछ रहा है, डेफिनेटली ट्रू, इसमें भी डेफिनेटली ट्रू पूछा है, तो एक बार चेक करते हैं। सी से ए की बात हो रही है, तो सी से ए में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या आ गया, ये देखिए, तो इसका मतलब क्या हुआ कि लेस देन, यहाँ पे सी है, ये ए है, तो सी क्या है, बड़ा है, यहाँ पे क्या करा है, बड़ा बराबर, तो equals to is not possible, पहला फॉल्स हो गया। क्लियर? दूसरा देखो, बी से टी में अगर हम बात करें तो less than, less than equals to equals to में बॉस, मैनेजर, सुपरवाइजर, या वन टू थ्री में क्या आएगा, वन आएगा, mean second one is true, तो बाकी सब क्या हो जाएंगे, फॉल्स। आंसर क्या आ गया, सेकंड। क्लियर? आगे देखो, अब आपके सामने इस पजल है। जब आप इस सेशन को देख रहे होंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या करेंगे, हिंदी में भी इंग्लिश में भी है, पॉज, वीडियो पॉज करने के बाद इस पजल को आप ट्राई करेंगे, और ये पजल आप ट्राई करेंगे, और यहाँ पे मैं इसको कह सकता हूँ कैटेगराइज पजल, तो आपको इसमें समय लगना चाहिए approx three minutes, approx three minutes, चार मिनट लग जाए तो ऐसा नहीं हार्ड एंड फास्ट। अब क्या होता है कि जिनकी प्रैक्टिस ज़्यादा है वो थोड़ा सा ढाई मिनट में भी कर सकते हैं, जिनकी प्रैक्टिस जो बेचारे अभी पजल कम किया है तो उनको चार पांच मिनट भी लग सकता है। करना है, ठीक है, करना है, बट स्टैंडर्ड टाइम इसका थ्री मिनट है जब हम परफेक्शन में होते हैं। तो ये क्या है, इसको आप हिंदी में ट्राई करना चाहे हिंदी में ट्राई करिएगा, इंग्लिश में ट्राई करिएगा। अब इसका एक्सप्लेनेशन क्या है उसको आप देखिएगा आफ्टर जब आप ट्राई कर सकें। तो देखिए यहाँ पे क्या है, जैसे अगर हम पढ़ें तो उसने कहा था सेवन प्लेयर्स हैं, ठीक है, सेवन प्लेयर्स हैं जो डिफरेंट इंटरनेशनल टीम से बिलोंग करते हैं, ठीक है, और they are specialised in different forms, allrounder, batsman और बॉलर। अब इस तरह का जो फॉर्म है इसको मैं कहूंगा कैटेगराइज पजल। कैटेगराइज पजल का मतलब होता है, आपने ऐसी पजल देखी होगी जहां पे कहा जाता है कि आठ लोग तीन क्लासेस में पढ़ते हैं, या आठ लोग तीन फैमिलीज से बिलोंग करते हैं, या सेवन पर्सन तीन डिफरेंट डिफरेंट कार्स से ट्रेवल करते हैं। तो जहां कैटेगरी क्या हो जिसकी कम हो, उसको अगर मैं बेस बना लूं तो चीजें मेरी थोड़ी आसान और जल्दी हो सकती हैं। और ऐसे क्वेश्चंस में जनरली जनरली एक ओनली का वर्ड भी आता है जो आपको हेल्प करेगा, ठीक है। ओनली का वर्ड है तो उसका मीनिंग होता है, ऐसा नहीं कि ओनली का वर्ड आ गया तो उसको नॉर्मली काउंट कर लो, ऐसा नहीं होता। डिपेंड करता है, मीनिंग का ही खेल है, वर्ड मीनिंग का खेल है। रीजनिंग में हर चीज को समझना पड़ेगा, चाहे वो सिलोलिज्म है, चाहे वो पजल है, सिटिंग है, व्हाटएवर। ऐसा नहीं कि कोई भी वर्ड आ जाए आपको फर्क नहीं पड़ता और आप कहें कि इसको नॉर्मली ट्रीट कर लो, ऐसा नहीं होता है। तो जैसे यहाँ पे देखो क्या कहता है, ऑलराउंडर, मैंने क्या बनाया, बेस बनाया, ऑलराउंडर हो गया, मैं कैसे सॉल्व करूंगा, ठीक है। आपका बैट्समैन हो गया, बैट्समैन हो गया, एंड आपका क्या हो गया, बॉलर हो गया। तीन आपके मैंने बेस बना दिए। उसने क्या बोला था, उसने ये भी बोला था कि एटलीस्ट दो तो होने चाहिए हर कैटेगरी में। टोटल कितने सेवन है, तो एक कैटेगरी ऐसी होगी जिसमें तीन होंगे, बाकी सब में दो दो तो होंगे होंगे, ठीक है। अब पढ़ना स्टार्ट किया, एफ का क्या है, श्रीलंका है। अब मुझे नहीं पता कहां पे होगा, लेकिन एफ का क्या है, श्रीलंका है, तो मैंने हिंट्स के रूप में यहाँ पे लिख दिया। आगे कहता है एंड ही इज, और अच्छा अच्छा अच्छा, ही इज नॉट ऑलराउंडर, वो ऑलराउंडर नहीं है, तो यहाँ पे एफ को मैंने क्या कर दी, नेगेटिव। पॉजिटिव इंफॉर्मेशन मैं इधर रखूंगा, ठीक है। आगे क्या कहता है, D is playing from Australia and he is an allrounder. D क्या है, ऑलराउंडर है, डी ऑलराउंडर है, और वो, और वो कहां से, किस टीम से, ऑस्ट्रेलिया से है। आगे देखो क्या कहता है, the one who is playing for Bangladesh is not a bowler. Bangladesh से जो है वो बॉलर नहीं है, ठीक है। अच्छा फिर कहता है A is not playing for West Indies, A West Indies के लिए प्ले नहीं करता है, ठीक है। And he is not a allrounder, ना तो ए ऑलराउंडर है और ना ही ए वेस्ट इंडीज के लिए प्ले करता है, ठीक है। आगे कहता है आपसे G, sorry E is playing for Pakistan but he is not allrounder. E जो है ऑलराउंडर नहीं है, लेकिन ई किसके लिए प्ले करता है, पाकिस्तान के लिए प्ले करता है। किसके लिए प्ले करता है, पाकिस्तान के लिए। आगे क्या कहता है, देखिए जरा ध्यान से समझिए, G is playing for South Africa and he is a batsman. G किसके लिए प्ले करता है, साउथ अफ्रीका के लिए। और जी क्या है, जी साउथ अफ्रीका के लिए, जी क्या बैट्समैन था, तो जी प्ले करता है साउथ अफ्रीका के लिए। यहां पे क्या आ जाएगा, साउथ अफ्रीका। आगे कहता है वो, अच्छा एक और चीज उसने बोली है, B for South Africa and he is a batsman with along with only B. इसका मतलब क्या होगा, जी साउथ अफ्रीका के लिए केवल बी के साथ। It mean जैसे सपोज मैंने बोला मैं केवल राम के साथ खाना खाऊंगा, मैं केवल राम के साथ खाना खाऊंगा, तो तीसरा आदमी हमारे साथ खाना नहीं खा सकता, because only is a word जो डेफिनेट कर रहा है कि मैं केवल राम के साथ खाना खाऊंगा, मैं केवल श्याम के साथ जाऊंगा। तो इन दिस वे जी केवल बी के साथ है, तो इस पर्टिकुलर कैटेगरी में और कोई नहीं आ सकता। मतलब ये कैटेगरी क्या हो गई, क्लोज हो गई। ये कैटेगरी क्या हो गई, क्लोज हो गई। क्लियर है? No one playing for India and West Indies, यहां पे क्या कह रहा है, no one playing for India and West Indies. West Indies और इंडिया के लिए कोई प्ले नहीं करता, ना वेस्ट इंडीज के लिए ना इंडिया के लिए। अच्छा, no one playing for India and West Indies is an allrounder. अच्छा, उसने बोला है कि ऑलराउंडर में ना तो इंडिया वाला है और ना ही वेस्ट इंडीज वाला है। ये सेंटेंस इस तरह से था, ठीक है। अब जरा इसको हम करेंगे तो कैसे करेंगे, अब मेरी बात सुनो। बैट्समैन में जी और बी के अलावा कोई और आ नहीं सकता, तो जो मेरा ऑलराउंडर नहीं है वो बैट्समैन तो हो नहीं सकता। क्लियर है? जो ऑलराउंडर नहीं है वो बैट्समैन तो हो नहीं सकता, वो क्या होगा, बॉलर। तो बॉलर में आपके क्या क्या आ गए, एक तो ए आ गया, दूसरा कौन आ गया आपका, ई आ गया, और एक कौन आ गया आपका, एफ आ गया। ए, ई और एफ तीनों किस में आ गए, बॉलर में आ गए। और यहाँ पे बचा हुआ पर्सन एक कौन आ जाएगा, जो एक बचा होगा जो मतलब यहाँ नहीं आया था, that is A B C D C, C यहाँ पे आ जाएगा। ये आपको समझ में आ गया। अब सुनो मेरी बात, आगे क्या करेंगे। देन वो कहता है एफ का श्रीलंका है, तो एफ का मैंने कर दिया श्रीलंका, एफ का श्रीलंका है, ठीक है। आगे देखो क्या कहता है, ई का क्या है, पाकिस्तान है, ई का क्या है, पाकिस्तान है, इसको भी मैंने रिलेट कर दिया, ठीक। उसने बोला था, क्या बोला था कि आपका जो बॉलर है वो बांग्लादेश से नहीं है और आपका जो ऑलराउंडर है वो वेस्ट इंडीज और इंडिया दोनों से नहीं है, ठीक है। ए का वेस्ट इंडीज नहीं है, अब ए का वेस्ट इंडीज नहीं है तो क्या हो सकता है, ए का हम क्या करें, अगर हम सपोज करो <clears throat> यहां पे इंडिया रख दें, फॉर एग्जाम्पल अगर हम बी का इंडिया रख देते हैं तो वेस्ट इंडीज हमारा फंस जाएगा, क्योंकि वेस्ट इंडीज सी का तो है नहीं और ए का भी वेस्ट इंडीज नहीं है, तो प्रॉब्लम आ जाएगी। तो इसलिए जो इंडिया है वो किसका रखना पड़ेगा, ए का। ए का अगर हम इंडिया रखेंगे तो इसका क्या हो जाएगा, वेस्ट इंडीज, ठीक है। और यहाँ पे जो बचा हुआ है दैट इज फॉर सी, और वो हमारे पास क्या आ गया, बांग्लादेश। वो क्या होगी, बांग्लादेश। तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, बांग्लादेश। क्लियर है सबको? तो ये आपका सॉल्यूशन हो गया। तो this is the solution of this question. तो आप क्या करेंगे, पर्संस को भी आप बेस बना सकते थे, लेकिन यहाँ पे क्या करेंगे, आपको कैटेगरीज को बेस बनाना है। क्या बनाना है, कैटेगरी को बेस बनाना है और उसमें चीजों को कंपेयर करना है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखो, ये भी आपके सामने पजल है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये ऑर्डर कंपैरिजन की पजल है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप इसको ट्राई करेंगे, पहले आप इसको ट्राई करेंगे, कंपैरिजन करेंगे, उसके बाद फिर हम चीजों को सॉल्व करेंगे। तो पॉज करके आप पहले ट्राई करना, फिर हम इसको सॉल्व करेंगे। क्लियर है?
ठीक है, अब देखो जरा, हिंदी इंग्लिश दोनों में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप जैसे भी ट्राई करना चाहें, चॉइस इज योर्स। अब यहां पे देखिए क्या कहता है, सेवन बिडर है in an auction, each of, uh, each of them has different favourite thing, सबका अलग-अलग फेवरेट थिंग है। अब जैसे हमने क्वेश्चन को पढ़ा तो उसमें कह रहा है कि वो इससे ज्यादा है, वो इससे कम है, वो हाईएस्ट है, वो लोएस्ट है, तो कंपैरिजन समझ में आ गया। आप वर्टिकल कंपैरिजन कर सकते हैं, अपना अपना स्टाइल होता है। मैं हॉरिजॉन्टल कंपैरिजन करूंगा कैसे, देखो एक दो तीन चार पांच छह सात, ये मैं मान लूंगा हाईएस्ट इधर साइड, ये क्या हो जाएगा लोएस्ट। क्लियर है? अब देखो क्या कहता है, C has second highest, C का क्या है सेकंड हाईएस्ट, तो यहां पे क्या हो गया सी हो गया। इस तरह से कंपैरिजन करना स्टार्ट करोगे। उसका बैट और म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट नहीं है तो नेगेटिव क्या लिखोगे, यहाँ पे बैट भी नहीं होगा और उसका म्यूजिक भी नहीं होगा। तो मैंने इसको यहाँ पे इस तरह से मेंशन कर लिया। हर चीज याद तो नहीं कर सकते ना, you have to represent, right, represent तो करना ही पड़ेगा। आगे देखो क्या कहता है, टी का लीस्ट प्राइस है, लीस्ट मतलब क्या हो गया सबसे छोटा, तो टी का क्या होगा सबसे छोटा, मैंने यहाँ पे मेंशन कर लिया। ओके, then फिर कहता है वो टी का आइडल बुक नहीं है, हर चीज दिमाग में नहीं रह सकती, हर चीज को लिख भी नहीं सकते, तो हिंट्स का रिप्रेजेंटेशन हम लेके चलते हैं। तो टी का आइडल नहीं है, मैंने यहाँ पे नेगेटिवली रिप्रेजेंट कर दिया, और इसका बुक नहीं है, मोटा मोटा ऐसे। फिर मेरा कहता है favourite thing of S is ball, S का बॉल है और उसका ज्यादा है किससे, बी और डब्ल्यू से, बट लेस देन ए से। तो एस का ज्यादा है बी और डब्ल्यू से और एस लेस देन किससे, ए से, और एस का क्या है बॉल है। मैंने ऐसे बनाया, लेट्स सी आगे क्या होगा। कहता है बी का क्या दिया हुआ, कैंडलियर दिया हुआ है, और उसका ज्यादा किससे, टी से ज्यादा है, और लेस देन किससे, डब्ल्यू से। अब आप देखोगे क्या होगा, तो बी का ज्यादा है किससे, टी से, कम किससे है, डब्ल्यू से, डब्ल्यू से ज्यादा कौन है, एस है, एस से ज्यादा कौन है, ए है, और बी का भी दिया हुआ था कैंडलियर। अब मैं क्या करूं, पता तो नहीं चला अभी भी, कोई बात नहीं। कह रहा है कि ए का कारपेट है और वो सबसे हाईएस्ट नहीं है, ए का कारपेट है सबसे हाईएस्ट नहीं। अब ए देखो कहां हो सकता है, ए टी से बड़ा है, बी से बड़ा है, डब्ल्यू से बड़ा है, एस से बड़ा, मतलब चार लोगों से बड़ा तो होगा। तो वन टू थ्री फोर, पीछे से देखो वन टू थ्री फोर, यहां पे ए रखना पड़ेगा क्योंकि सबसे हाईएस्ट है नहीं, तो यहां पे हमने क्या रखिया, क्या रख दिया, ए रख दिया। ए किससे बड़ा, एस से, एस किससे बड़ा, डब्ल्यू से, डब्ल्यू किससे बड़ा, बी से, तो बचा हुआ कौन हो जाएगा, दैट इज यू। ये बच्चों क्लियर हो गया। ओके, आपका दिया हुआ था कि जो ए है उसका क्या है, कारपेट है, आपने इस तरह से मेंशन कर लिया। एक साइड में लेफ्ट नेगेटिव लिखा तो एक साइड में पॉजिटिव लिख दिया। एस का क्या दिया हुआ है, बॉल ऑलरेडी गिवन है। ओके, पहले वो चीज रखो जो ऑलरेडी गिवन है। बी का दिया हुआ कैंडलियर, तो ये भी ऑलरेडी गिवन है, ठीक है। अब, अब क्या होगा, उसने लास्ट में बोला सी का बुक नहीं है, तो सी का बुक नहीं है ये भी कैंसिल कर दो।
है ना। और हाईएस्ट का उसने बोला था कि जिसका हाईएस्ट है ना उसका म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है, तो यू का क्या हो जाएगा, म्यूजिक हो जाएगा। अब मेरी बात सुनो, नेगेटिव पे थोड़ा ध्यान दोगे, सी बचा, डब्ल्यू बचा, टी बचा, जो सबसे ज्यादा नेगेटिवली रिप्रेजेंट हुआ है ना वो सबसे पहले आपको पॉजिटिवली मिलेगा, तो सबसे पहले उसको देखो। आपका जो सी है उसका बुक नहीं है और आपका टी का बुक नहीं है, इट मींस डब्ल्यू का क्या हो जाएगा, बुक, दैट इज कंफर्म। आगे टी का आइडल नहीं है तो सी का क्या हो जाएगा, आइडल, ठीक है। देन यहां पे बचा हुआ क्या हो जाएगा, बैट। समझ में आ गई बात, सबको क्लियर है? This is the solution of this question, this is the solution of this question, clear है? बहुत बढ़िया। आगे देखो, यह आपका सिलोजिज्म का सवाल। अब इस सिलोजिज्म के सवाल में क्या कहता है, इसको एक बार ट्राई करना और अपना आंसर भी मैच करना। मैं सीधा सीधा बता देता हूं जिससे कि टाइम आपको कम लगे। No male are female, male का रिलेशन किससे नहीं है, फीमेल से नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। मेल का रिलेशन फीमेल से नहीं है, ठीक है। ऑल क्लासरूम आर मेल, सारे के सारे जो क्लासरूम है ना वो मेल है, ठीक है। ऑल मेल आर टीचर, सारे के सारे जो मेल हैं वो क्या है, टीचर है, सारे के सारे मेल टीचर है। No river is teacher, river का रिलेशन टीचर से नहीं है, ठीक है। अब सुनो, ये रिप्रेजेंट हो गया पहला, some female are not classroom, some female are not classroom. अब देखो जैसे क्या कैसे करेंगे हम, some female are not classroom, कैसे सॉल्व करोगे इसके? हाँ जी, कैसे सॉल्व करोगे इसको, कैसे सॉल्व करोगे? Some female are not classroom, some not का रिलेशन है तो इसको कैसे फाइंड आउट करोगे? Some female are not classroom, यहां पे मेल का रिलेशन फीमेल से नहीं है, मेल का रिलेशन फीमेल से नहीं है तो ऑटोमेटिकली क्लास का रिलेशन भी फीमेल से नहीं होगा। और जब क्लास का रिलेशन फीमेल से नहीं है, मतलब आप जानते हो no is followed by some not, अगर सारा के सारा रिलेशन नहीं है तो कुछ पार्ट भी ऐसा होगा जो रिलेट नहीं करेगा। Means some female are not classroom क्या हो जाएगा, ट्रू। पहला चीज क्लियर। दूसरा, some classroom are neither teacher nor male, उसने कहा है क्या कुछ ऐसे क्लासरूम हैं जो ना टीचर हैं और ना ही मेल है, ये गलत हो जाएगा। क्यों? जो भी चीज स्टेटमेंट से कॉन्ट्राडिक्ट करती है, विरोध में होती है, वो फॉल्स हो जाती है। तो यहां पे क्या हो जाएगा ये, दैट इज फॉल्स। क्लियर है, क्योंकि ऑल क्लासरूम मेल था। Third, some teacher being female is a possibility, क्या कुछ टीचर्स के फीमेल होने की पॉसिबिलिटी है? देखो टीचर्स का पार्ट जो है मेल का मना किया था फीमेल से, तो टीचर का रिमेनिंग पार्ट क्या है, डाउटफुल है, जो फीमेल से रिलेट कर भी सकता है नहीं भी कर सकता है। इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पे पॉसिबिलिटी क्या हो जाएगी, ट्रू, बिकॉज रिलेशन क्या था, डाउटफुल था। तो आंसर क्या आना चाहिए, फर्स्ट एंड थर्ड क्या है, फॉलो कर रहे हैं, सेकंड फॉलो नहीं कर रहा है। तो फर्स्ट एंड थर्ड फॉलो कर रहे हैं, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, आंसर क्या आएगा आपका, नन ऑफ दीज, क्योंकि आपका फर्स्ट एंड थर्ड फॉलो कर रहा है, सेकंड फॉलो नहीं कर रहा है, तो आपका जो आंसर आना चाहिए दैट इज, यहाँ पे कोई ऑप्शन आपका मिल रहा है थर्ड नॉट फॉलो, सेकंड का नहीं आया, तो आंसर आपका आना चाहिए none of these, answer is none of these, because second is not follow, third भी फॉलो कर रहा है और फर्स्ट भी क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है। एकदम क्लियर है। एक सवाल और देखो, कहता है सम पेन्स आर स्टार, कुछ पेन क्या है, स्टार है। अब कुछ पेन आपके स्टार्स हैं, ठीक है, कुछ पेन क्या है, स्टार हैं, तो सारे स्टार क्या है, स्नो। आपने ये डायग्राम बना दिया। फिर आपसे कहता है no star is moon, star का रिलेशन किससे नहीं है, मून से नहीं है। Some moon are years, moon का कुछ पार्ट क्या है, ईयर्स है, ठीक है। पहला सम स्नो आर मून, तो स्नो और मून में जो रिलेशन है ना वो क्या होगा, डाउटफुल। डाउटफुल क्यों होगा, क्योंकि नॉट डिफाइंड है, हो भी सकता नहीं भी हो सकता, श्योर नहीं है, फॉल्स। एटलीस्ट और सम एक ही बात होती है बच्चों, at least some moon being snow, क्या कुछ मून के स्नो होने की संभावना है? मैंने कहा जब कोई चीज डाउटफुल है तो डाउटफुल का मतलब क्या होता है, not confirm, not confirm, not defined, not confirm, not defined, तो इसका मतलब क्या है, देयर इज ए पॉसिबिलिटी। यहां पे क्या हो जाएगा, इट इज ट्रू। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे, सेकंड होगा। और सेकंड का मतलब है कि आप इसको क्या कह सकते हो, फर्स्ट इज नॉट फॉलो। देखो अलग तरह से ऑप्शन दिया है, ओनली सेकंड दिया उसने कहा first is not follow, it mean second is true. तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड। भाई बात सबको समझ में आ गई। तो आज ये थोड़ा सा शॉर्ट सेशन था, किसको लेकर, क्योंकि आज रक्षाबंधन भी है, बहुत सारे स्टाफ ऑफ पर भी होगा, अपना फैमिली में बिजी होंगे, तो ये रिकॉर्ड सेशन है जो मैंने एक दिन पहले ही रिकॉर्ड कर दिया था। आज आप इसको देख रहे होंगे, कुछ सवाल आपको मिले और आप इनको कर सकते हैं, खुद से ट्राई कर सकते हैं, और मैंने कैसे एक्सप्लेन किया वो भी देख सकते हैं, ठीक है। और मेरा आज से प्लस कोर्स भी स्टार्ट हुआ है, स्पेशल सेशन मैंने आपको बता दिया कि मेरे कैसे चल रहे हैं, और राधे टेन मैंने ये भी बता दिया कोड है, आप किसी का भी कोड लगा सकते हो, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, सबका कोड होता है, ठीक है। हाँ, तो इससे टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है, जैसे मेरा क्या राधे टेन है। अच्छा एक और चीज़, खुश रहिए, मस्त रहिए, thank you so much, all the best, Radhe Radhe.